दोस्तों नमस्कार। इस कोर्स में हमने पहले संख्या पद्धतियों पर काफ़ी कुछ कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी कर चुके हैं। इसका जो एक अतिरिक्त इंपॉर्टेंट हिस्सा है स्थानीय मान यानी कि प्लेस वैल्यू, इस पर हम बात करेंगे। According to syllabus of MPTET for primary school teachers, पहला जो चैप्टर है इसमें संख्या पद्धति एक हज़ार से बड़ी संख्या को पढ़ना व लिखना, ये हम पहले स्टडी कर चुके हैं। और जो इसके आगे जो है एक हज़ार से बड़ी संख्याओं पर स्थानीय मान, हम इस लेसन में अब इस पर बात करेंगे, क्योंकि बगैर स्थानीय मान के, बगैर प्लेस वैल्यू के संख्या पद्धति को पूरी तरह समझना आसान नहीं होता है। तो आइए स्थानीय मान के बारे में कुछ बातें देखते हैं कि इसमें कौन सी ऐसी जरूरी चीजें हैं जिनको समझना बहुत जरूरी होता है, जिसके आधार पर MPTET पर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और उसके बाद हमारी जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस इन स्कूल्स में हम करेंगे वहां भी हमारे ये काम में आएगी। दोस्तों, संख्याओं को जब उसकी वैल्यू की बात आती है तो स्थानीय मान और उसका विस्तारित रूप, इन दो चीजों को समझना बहुत जरूरी होता है। स्थानीय मान अर्थात होता है प्लेस वैल्यू और विस्तारित रूप यानी उसका जो डिटेल फॉर्मेट होता है वो किस तरह बनाया जाता है। तो इस तरह यदि हम देखें तो दो तरह के मान की हम बात करते हैं। एक तो स्थानीय मान जिसे कि इंग्लिश में प्लेस वैल्यू कहा जाता है और दूसरा होता है जाति मान जिसे फेस वैल्यू कहा जाता है। अब दोनों चीजों को थोड़ा सा हम यहाँ पर शब्दों में इसको किस तरह समझें ये देख लेते हैं। स्थानीय मान जो प्लेस वैल्यू है, किसी संख्या के अंक का वह मान जो उसके स्थान विशेष के कारण बदल जाता है, यानी इस स्थान विशेष किस स्थान पर वो अंक है उसके आधार पर उस संख्या में उसका मान उसी स्थान के कारण निर्भर करता है, उसी स्थान के कारण तय होता है, तो उसे उसका स्थानीय मान या प्लेस वैल्यू कहते हैं। और फेस वैल्यू किसी संख्या के अंक का वह मान जो कभी नहीं बदलता, चाहे स्थान कुछ भी बदल जाए लेकिन उसका मान हमेशा वही रहेगा जो पार्टिकुलर एक ही डिजिट में रहता है जनरली, तब ऐसी स्थिति में उसे जाति मान, अंकित मान अथवा शुद्ध मान, ये हिंदी के नाम है दोस्तों। कभी-कभी परीक्षाओं में जो प्रश्न आते हैं वो हिंदी नाम इस तरह के कुछ अलग-अलग दे दिए जाते हैं, किंतु हम ध्यान, हम इस बात का ध्यान रखना है कि इंग्लिश वर्जन में इसे फेस वैल्यू ही कहते हैं। तो आइए देखते हैं ये स्थानीय मान होते क्या हैं। तो इसके लिए हम देख रहे हैं भारतीय गणना प्रणाली, प्रणाली के हिसाब से जो भारतीय गणना प्रणाली है। दोस्तों, इसके पहले के लेसन में हमने जो संख्या पद्धति की बात की थी, यहाँ पर हम सिर्फ दो गणना प्रणाली की बात करेंगे कि संख्याओं को गिना किस तरह जाता है। संख्या को लिखने का तरीका जो था वो हमने संख्या पद्धति में देखा, लेकिन यहाँ पर संख्याओं की गिनती कैसे की जाती है उसके लिए सिर्फ और सिर्फ दो प्रणालियां प्रचलित हैं। एक भारतीय गणना प्रणाली होती है और एक अंतर्राष्ट्रीय गणना प्रणाली होती है। तो भारतीय गणना प्रणाली में हम इस बात को ध्यान से देखें, यहाँ पर हमने ये जो चार्ट बना रखा है इसमें हम दाहिनी ओर से बाईं ओर, जबकि लिखते समय हम जानते हैं कि हिंदी अथवा इंग्लिश लैंग्वेज को जब हम लिखते हैं तो बाईं से दाईं ओर लिखते हैं। ये एक अलग चीज है कि भाषा को किस तरह लिखा जाता है। लेकिन जब संख्याओं की बात आती है तो संख्याओं को भी बाईं से दाईं ओर ही लिखते हैं, लेकिन उसकी जो वैल्यू होती है ना दोस्तों, वो दाहिनी ओर से लगातार स्थान के हिसाब से आगे बढ़ती जाती है। तो सबसे राइट साइड में जो सबसे पहला आवर्त होता है वो होता है इकाई का।
तो इकाई के आवर्त में कुल मिलाकर तीन स्थान तय किए जाते हैं। सबसे पहला स्थान इकाई का यानी यूनिट प्लेस, दूसरा स्थान होता है दहाई का यानी सेकंड टेंथ प्लेस, और तीसरा होता है सैकड़ा, जिसे हिंदी में सैकड़ा कहते हैं और इसे कहते हैं हंड्रेड प्लेस। तो इस तरह ये तीनों यूनिट्स कहलाती हैं जो राइट साइड से कंटिन्यूशन तीन लेटर्स। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर एक संख्या यदि हम लें 687 यानी छह सौ सतासी, यदि छह सौ सतासी हम ले रहे हैं तो इसके इकाई स्थान पर होगा सात, दहाई स्थान पर होगा आठ और सैकड़े स्थान पर होगा छह। तो ये एक आवर्त कहलाया। अब इसके बाद हम आते हैं, यदि कोई संख्या तीन अंकों से एक अंक और ज्यादा यानी चार अंकों वाली संख्या है तब भी उसे हम राइट साइड से ही उनके स्थान हम तय करेंगे। तो इस तरह जो दूसरा आवर्त होता है वो हजार का आवर्त कहलाता है और इसमें जो पहला आवर्त होता है हजार का वो सिर्फ हजार का होता है और जो दूसरा आवर्त होता है हजार का वो दस हजार का होता है। तो इस तरह अब इकाई में तीन स्थानों के आवर्त होते हैं जबकि हजार में दो स्थान के आवर्त होते हैं। ठीक इसी तरह लाख में भी दो स्थान वाले आवर्त होते हैं, करोड़ में भी दो स्थान वाले आवर्त होते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जो भारतीय गणना प्रणाली है इसमें सामान्यतया जब स्थानों की बात की जाती है तो सबसे पहला स्थान, ये तो आवर्त की बात अभी हमने की है कि इकाई के तीन आवर्तों वाले स्थान इकाई कहलाता है, दो आवर्त हजार दो आवर्ती होता है, लाख दो आवर्ती होता है, करोड़ दो आवर्ती। अब लगातार दो आवर्त ऐसे बढ़ते चले जाएंगे। लेकिन यदि एक एक स्थान की बात की जाए तो सबसे पहला स्थान कहलाता है इकाई, दहाई, सैकड़ा, इसके बाद हजार दस हजार, फिर लाख दस लाख, फिर करोड़ दस करोड़। अब इसके बाद क्या, जनरली जब भी नंबर्स यूज किए जाते हैं तो करोड़ तक की संख्याओं को ही आगे लगातार बढ़ाते हैं, चाहे वो दस करोड़ हो, सौ करोड़, हजार करोड़, दस हजार करोड़, लाख करोड़, तो इस तरह इन, इन चीजों को बढ़ाते चले जाते हैं। लेकिन यदि करोड़ से और आगे हम बात करें ठीक इसी प्रक्रिया के तहत, तब ये क्या होता है, यहाँ पर हमने लिखा नहीं है लेकिन हमें याद रखना चाहिए। इकाई सबसे पहले, फिर दहाई, फिर सैकड़ा, इकाई, फिर उसके बाद दहाई, फिर सैकड़ा, फिर हजार, फिर दस हजार, फिर लाख, फिर दस लाख। अब यहां तक तो हो गया। उसके बाद क्या, करोड़, फिर दस करोड़, इसके बाद अरब और दस अरब, दस अरब, अरब वाला एक आवर्त हो गया। इसके बाद एक होता है खरब और इसके बाद वाला आवर्त दस खरब, फिर खरब दस खरब के बाद नील, फिर इसके बाद वाला आवर्त दस नील, इसके बाद और दो आवर्त होते हैं, पद्म और फिर दस पद्म। ये भारतीय गणना प्रणाली में इतने स्थानों तक चला गया। अब मैं आपसे फिर से यदि पूछूं कि आप क्रमशः बोलें तो बोलने की कोशिश कीजिए और या अपने पास नोट्स में लिखने की कोशिश कीजिए। क्या क्या होगा? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, आगे और लाख, दस लाख, करोड़ और दस करोड़, अरब, दस अरब, खरब, दस खरब, नील, दस नील, पद्म, दस पद्म। अब आपसे हम रिपीट करें इसका क्या होगा, तो संख्याओं को आप रिपीट कर सकते हैं बड़ी आसानी से। तो चलिए कोई बात नहीं, इतना याद करने की कोशिश कीजिए और कर ही लीजिए, ज़्यादा अच्छा होगा। तो ये है भारतीय गणना प्रणाली। अब यहाँ पर जो अलग अलग हिस्से किए गए हैं ना, भारतीय गणना प्रणाली की, की विशेषता यही होती है कि इसका सबसे प्रथम जो आवर्त होता है ये तीन अंकों का होता है, लेकिन उसके बाद लगातार दो दो आवर्त होते हैं। इसका अर्थ ये हुआ कि जब हम कोई संख्या लिखते हैं, जैसे यहाँ पर एक संख्या लिखी है कि सबसे पहले जो तीन अंक होते हैं दाहिनी ओर से, इसके बाद कॉमा लगा दिया जाता है, ध्यान से देखें। उसके बाद लगातार दो दो आवर्त होने के कारण दो दो अंकों के बाद में कॉमा लगाया जाता है। तो लिखने की ये प्रक्रिया भारतीय गणना प्रणाली में कहलाती है। अब बात करते हैं स्थानीय मान की। तो स्थानीय मान क्या होगा? यदि संख्या यही है तो यहाँ पर सात का स्थानीय मान सात ही होगा, लेकिन आठ का स्थानीय मान क्या होगा? आठ, चूंकि ये दस दहाई है इसलिए आठ का स्थानीय मान आठ के बाद एक शून्य लगा दें यानी अस्सी। छह का स्थानीय मान छह सैकड़ा यानी कि छह के बाद दो शून्य। चार का स्थानीय मान क्या होगा? यह चार हजार है, अर्थात चार के बाद कितने शून्य लगाएंगे? तीन शून्य, इस जैसे कि एक हजार में तीन शून्य है। दो कितने दस हजार हैं ये? दो दस हजार, अर्थात दो के बाद कितने शून्य यानी दस हजार में जितने शून्य होते हैं उतने शून्य आप दो में लगा दें। चार का स्थानीय मान पूछा जाए तो चार का स्थानीय मान अब यहाँ पर देखें एक लाख में जितने शून्य है उतने चार के बाद आप शून्य लगा दें। छह का स्थानीय मान छह के बाद छह दस लाख है, अर्थात दस लाख में जितने शून्य होंगे छह के बाद उतने आप शून्य लगा दें। तो इस तरह स्थानीय मान निकालना बड़ा आसान है। और लगभग दोनों प्रणाली में, इसके बाद की प्रणाली की जब हम बात करेंगे, दोनों स्थान में स्थानीय मान समान होते हैं। यहाँ पर अब आप देखें अंतर्राष्ट्रीय गणना प्रणाली। अंतर्राष्ट्रीय गणना प्रणाली को देखते से ही आप समझ गए होंगे कि सबसे पहले जो आवर्त है ये तीन स्थानों का होता है, जिसे हम यूनिट प्लेस कहते हैं या इकाइयां कहते हैं। दूसरा आवर्त हजार का होता है जो तीन स्थानों का आवर्त होता है, और इसके बाद तीसरा आवर्त भी, तीसरा आवर्त मिलियन का होता है जिसमें तीन स्थानों का ये आवर्त होता है। तो इस तरह भारतीय गणना प्रणाली में क्या था, इकाई तीन स्थानों के लिए आवर्त था, लेकिन उसके बाद दो दो स्थानों का आवर्त था। और अंतर्राष्ट्रीय गणना प्रणाली में जितनी भी स्थान है सभी के सभी तीन तीन आवर्त हैं, इकाई के तीन आवर्त, हजार के तीन आवर्त, मिलियन के तीन आवर्त। इसके बाद क्या, इसके बाद भी आवर्त होते हैं, उनका कुछ नाम होता है। जैसे कि हमने भारतीय गणना प्रणाली में बात की थी इकाई ढाई सैकड़ा, उसके बाद हजार दस लाख, हजार दस हजार, लाख दस लाख, करोड़ दस करोड़, उसके बाद भी हम आगे बढ़े थे। तो इसी, इसी तरह अंतर्राष्ट्रीय गणना प्रणाली में भी आगे बढ़ते हैं। क्या होता है याद करें आप, चलिए बहुत आसान है। मिलियन के बाद होता है बिलियन, और बिलियन और उसके बाद होता है ट्रिलियन। जिस तरह इसके पहले हमने अंतर्राष्ट्रीय गणना प्रणाली में देखा था कि इकाई तीन स्थानों का आवर्त इकाई में, हजार तीन स्थानों का आवर्त, मिलियन तीन स्थानों का आवर्त, इसमें और भारतीय गणना प्रणाली में अंतर यही है कि जो आवर्त है वो अलग-अलग है, लेकिन स्थानीय मान की जो परिकल्पना है वो बिल्कुल समान है, इसमें कोई अंतर नहीं है। यदि संख्या वही है और इस गणना प्रणाली के आधार पर यदि स्थानीय मान पूछा जाए तो सात का स्थानीय मान सात ही होगा, आठ का स्थानीय मान यानी आठ दहाई, तो अर्थात दहाई में कितने शून्य होते हैं, एक शून्य, तो आठ का स्थानीय मान अस्सी। छह का स्थानीय मान अर्थात छह सैकड़ा है, यानी कि छह के बाद सौ में जितने शून्य उतने छह के बाद हम शून्य लगा देंगे, यानी सिक्स डबल जीरो। इसी तरह अन्य दूसरी संख्याओं के भी हम स्थानीय मान निकाल सकते हैं। तो स्थानीय मान की परिकल्पना बहुत आसान है, इसमें कोई समस्या नहीं है। अब यहाँ पर मैं एक जैसी संख्या लिख रहा हूँ पांच सौ साठ, इसमें पांच का स्थानीय मान कितना होगा, पांच के बाद जितने अंक आए उतने आप शून्य लगा दें। छह का स्थानीय मान, छह के बाद जितने अंक है उतने शून्य लगा दें, और शून्य का स्थानीय मान हमेशा शून्य होता है, चाहे शून्य कहीं भी आए। अब एक दूसरी संख्या हम देखते हैं, यहाँ पर सात का स्थानीय मान कितना होगा, सात के बाद सीधे सीधे आप तीन शून्य लगा दें। दो का स्थानीय मान, दो के बाद दो अंक है तो दो शून्य लगा दें। फिर शून्य का स्थानीय मान शून्य ही होगा, शून्य किसी भी स्थान पर आए, चाहे डबल टाइम हम शून्य लिखें या सिंगल टाइम लिखें, ये इसका वास्तविक मान शून्य ही होता है, तो इसमें कोई समस्या नहीं। शून्य का स्थानीय मान हमेशा एक जैसा रहता है और सबसे इकाई में स्थान पर कौन सा अंक है, एक है, तो इस तरह एक का स्थानीय मान होगा एक, क्योंकि ये एक ही अंक है, इसके बाद कोई अंक है ही नहीं, इसलिए इसका स्थानीय मान एक ही होगा। चलिए, तो इस तरह हमने इन स्थानीय मानों के बारे में बात की। यहाँ पर देखते हैं विस्तारित रूप, ये कहलाता है दोस्तों विस्तारित रूप। हमने दोनों गणना प्रणालियों के समय में इस तरह के विस्तारित रूप देखा था। अब यहाँ पर जो हमने लिखा है, अब याद करने की कोशिश करें ये कौन सी गणना प्रणाली में लिखा है। तो दाहिनी ओर से हम लगातार आगे बढ़े, इकाई, उसके बाद दहाई, उसके बाद सैकड़ा, अर्थात दो सैकड़ा है, उसके बाद तीन तीन अंकों के बाद में हमने कॉमा लगाया है यहाँ पर। लेकिन जैसे ये पचास आया, यहाँ पर पचास के बाद में हमने दो दो आवर्त लिए हैं, ये आवर्त हैं, ध्यान से देखें तो कौन सी गणना प्रणाली में है ये, जी हाँ, भारतीय गणना प्रणाली में है। सबसे पहला स्थान जो है ये तीन अंकों का आवर्त हमने लिया है, उसके बाद दो दो अंकों का आवर्त लिया है। यदि हम भारतीय गणना प्रणाली में संख्याओं को लिखते हैं तो इस तरह लिखेंगे, लेकिन यदि अंतर्राष्ट्रीय गणना प्रणाली में लिखते हैं तो हम तीन तीन के आवर्त बनाएंगे और इसी आधार पर हम संख्याओं के स्थानीय मान भी लिख सकते हैं बड़ी आसानी से। लेकिन इसके अलावा यदि जाति मान पूछा जाए तो जाति मान वह अंक ही होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए टू सिक्स फोर, इसमें छह का स्थानीय मान पूछा जाए तो कितना होगा, सिक्स ज़ीरो यानी कि साठ। लेकिन छह का जाति मान पूछा जाए तो ये होगा छह, सिर्फ़ छह। तो जाति मान हमेशा एक अंकी होता है, ये बात हमें ध्यान रखनी है। जाति मान हमेशा एक अंकी होता है, जबकि स्थानीय मान उस स्थान पर डिपेंड करता है कि उसके बाद में वो किस स्थान पर है। इकाई स्थान पर है तो सिंगल डिजिट का होगा, दहाई स्थान पर है तो एक शून्य उसमें होगा, सैकड़ा स्थान पर है तो उतने सैकड़ा होगा। तो उसके आधार पर जो हमने विस्तारित रूप की बात की थी, उस आधार पर हम इस बात को समझ सकते हैं। तो दोस्तों, आप स्वयं इस तरह स्थानीय मान और जाति मान निकाल कर देखें और इस आधार पर बहुत सारे प्रश्न भी आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। So thanks for watching this video, stay tuned with us. जय हिंद।